हेलो गाइस, तो बात करने वाले baby doge coin के बारे में। काफ़ी लोग बोलते हैं कि baby doge coin Binance में लिस्ट होने वाला है, baby doge coin Wazirx में लिस्ट होने वाला है, लेकिन गाइस अभी तक कहीं पे भी कोई मेजर एक्सचेंज में baby doge coin list नहीं हुआ है। काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि इतना अच्छा प्रोजेक्ट होने के बावजूद काफ़ी लंबे समय तक baby doge coin कहीं बड़े एक्सचेंज पे लिस्टिंग देखने को नहीं मिल रही है, क्या रीज़न है गाइस? इसके बारे में पूरा अच्छे से आपको लॉजिकल और इस फैक्ट के साथ बताऊंगा क्या रीज़न है। और गाइज यहाँ पे कुछ मेजर अपडेट्स जानने वाले baby doge coin से रिलेटेड। चैनल पे नहीं तो यार प्लीज़ चैनल को Subscribe करना। इसी के साथ चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइज अगर आप बात करें baby doge coin क्यों लिस्ट नहीं हो पा रहा कोई एक्सचेंज पे, तो उसकी सबसे अच्छी बात मैं वो बताना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर लिस्टिंग देखो baby doge coin का तो करंटली 25 एक्सचेंजेस पे baby doge coin list है। और गाइज जो जो एक्सचेंजेस पे लिस्ट है गाइज यहाँ पे जैसे लास्ट की 25 एक्सचेंज देखोगे, 25 एक्सचेंज, तो गाइज ए ए एक्स है जहाँ पे इसकी लिक्विडिटी देखोगे तो गाइज मॉडरेट है। और गाइज यहाँ पे 85 है लिक्विडिटी, 139 लिक्विडिटी, 288 लिक्विडिटी है। तो मतलब गाइज लिक्विडिटी अगर देखोगे काफ़ी सारे एक्सचेंजेस में काफ़ी ज़्यादा कम है। लिक्विडिटी कम होना मतलब काफ़ी बड़ी बुरी बात होती है कोई भी कॉइन में, क्योंकि गाइस हालांकि काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट है, लेकिन गाइस लिक्विडिटी क्या होती है मार्केट में, क्रिप्टो मार्केट में लिक्विडिटी का मतलब ये होता है गाइस कि कितने जल्दी से, कितने आसानी तरीके से, कितने ईजिली आप उसके एसेट्स को खरीद या सेल सकते हो। मतलब गाइस मान लो अगर आपके पास कोई एक रेयरेस्ट बुक है जो कि गाइज आपके पास बहुत ज़्यादा रेयर है, वो उसका वैल्यू काफ़ी ज़्यादा मार्केट में है, लेकिन आप गाइज ऐसा जगह में रहते हो जहाँ पे वो बुक सोल्ड ही नहीं हो पा रहा है, तो गाइज आपका वैल्यू ज़ीरो है। वही होता है लिक्विडिटी गाइज। यहाँ पे लिक्विडिटी का मतलब ये होता है कि आपका जो जैसे baby doge coin का लिक्विडिटी वो कितना जल्दी कितना जल्दी वो लिक्विडिटी को बाय या सेल कर सकते हो विदाउट अफेक्टिंग इट्स प्राइस। मतलब गाइज इसका प्राइस को कुछ अफेक्ट ना करे या माइनर सा अफेक्ट करे प्राइस में, इसको बोलते हैं लिक्विडिटी। जितना ज़्यादा लिक्विडिटी होगा baby doge coin में उतना ज़्यादा अच्छा प्रोजेक्ट होता है। लेकिन गाइज यहाँ पे baby doge का लिक्विडिटी देखोगे तो 191, 5, 427, तो इससे क्या होता है गाइज जो बड़े बड़े एक्सचेंजेस होते हैं उनको काफ़ी इशू होती है इसमें ट्रस्ट करने में, प्रोजेक्ट में थोड़ा ट्रस्ट बिल्ड करने में थोड़ी सी गाइज इशू होती है। इसके ऊपर गाइज baby doge coin क्या कर रहे हैं कि अपना लिक्विडिटी को लॉक कर रहे हैं। देख सकते हो गाइज आपको ऑलरेडी मैंने रिसेंट अपडेट्स दिया है। लेकिन गाइज यहाँ पे आपको ये बता देना चाहता हूँ कि जो baby doge coin है लगातार अपने प्रोजेक्ट डेवलपमेंट से रिलेटेड काम भी कर रहे हैं, लिक्विडिटी को इंक्रीज करने पे भी पड़े हुए हैं गाइज, और ऊपर से यूटिलिटी का सोर्स बनाए हुए हैं। बात करें लिस्टिंग की और गाइज बात करें बर्निंग की, तो आपको बता देना चाहता हूँ baby doge coin में ट्विटर प्रोफाइल में लेके चलता हूँ गाइज। यहाँ पे अगर आप देखोगे baby doge coin का रिसेंटली आज के दिन में guys 3 quadrillion baby doge coin burning किए हैं, क्योंकि गाइज मैंने आपको कल ही बताया था कि 50 क्वार्टलियन की बर्निंग की बात चल रही थी baby doge coin का, जो कि गाइज यहाँ पे वोटिंग उन्होंने कराया था। और गाइज यहाँ पे ओवर 1.5 क्वार्टलियन वोट अभी तक आ चुके हैं। तो देख सकते हो कितना बड़ा कम्युनिटी है baby doge coin का, जो कि इतना जल्दी इतना ज़्यादा वोट दे चुके हैं। 50 क्वार्टलियन बन मतलब 90% लोग ने यस बोला है। और गाइज यहाँ पे देख सकते हो उसका रिजल्ट। और गाइज यहाँ पे इसी के इसी का मतलब बोल सकते हो गाइज baby doge coin का अच्छा लगा है, तो गाइज यहाँ पे 3 क्वार्टलियन स्टार्ट कर चुके हैं बर्निंग की। और गाइज बर्न का प्रूफ भी आप चेक कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं गाइज baby doge coin अपने प्रोजेक्ट को डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं।
जल्दी गाइज आपको यहाँ पे एक्सचेंज पे भी लिस्टिंग देखने को मिलेगी। क्यों गाइज अभी एक्सचेंज में लिस्टिंग देखने को नहीं मिला गाइज, इसका मैंने आपको पूरा डिटेल में रीज़न बता चुका हूँ। लिक्विडिटी जब तक नहीं बढ़ेगा गाइज तब तक कोई इशू, कब तक कोई बड़े एक्सचेंज इसकी लिस्टिंग नहीं करेंगे। इसलिए गाइज यहाँ पे लिक्विडिटी का बढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गाइज लिक्विडिटी जब तक नहीं बढ़ेगा ट्रस्टेबल बिल्ट नहीं होगा प्रोजेक्ट। और गाइज ये काफ़ी हद तक ट्रू है, हर चीज़ में देखा गया है। बाकी गाइज आपको क्या लगता है, आपका व्यू जरूर कमेंट में शेयर कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट बताइएगा। और गाइज मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Till then take care and good bye.